हेलो डिया स्टुडेंट्स तिवारी अकैडमी में आप सभी लोगों का स्वागत है और आज हम बात करेंगे आइक्सोसाइज 12.1 के बारे में जिसके अंदरा बहुत सारी चीजन सीखने वाले हैं और जानने वाले हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे रेशियो क्या होता है उस इसको कंपेर करना होता है और इसको डिनोट करने के लिए अलग अलग तरीके हैं आप इस तरीके से भी डिनोट करते हैं वन रेशियो टू आप इस तरीके से भी डिनोट करते हैं वन अपॉन चू आप इस तरीके से भी डिनोट कर सकते हैं किसी भी रेशियो को वन टू टू इस तरीके से भी आप denote करते हैं तो यह ratio है जो compare करने के काम आता है दो quantities को अब हम बात करते है proportion की तेकि जहां भी proportion की बात होती है आपको समझना होगा कि जो proportion होता है वो दो ratio को जो होता है वो उसकी equality को बताता है यानि कि suppose करो हमारे पास दो ratio है write a upon b equal to दूसरा होगा c upon d यानि कि a upon b एक ratio already है और proportion को हम इस तरीके से ही बताते हैं और जो कि c ratio d यानि कि दो जो ratio होते हैं उनकी equality को बताने के लिए हम proportion का use करते हैं अब हम बात करते हैं सबसे पहले question number first के बारे में तो किसी भी question को solve करने से पहले आपको उस questions में क्या पूछा जा रहा है उससे हमें समझना होता है देखिए यहाँ पर हमें दिया हुआ है कि यहाँ पर 20 girls हैं और 15 boys हैं एक class के अंदर तो हमें सबसे पहले ratio find out करना है number of girls and number of boys का और दूसरी जो चीज़ यहाँ पर पूछे जा रही है कि what is the ratio of girls to the total number of students in the class देखिए total number of students कौन से होंगे total number of students होंगे जो students जिसके अंदर girls भी होंगी और boys भी होंगे तो total number of students उस तरीके से हम find out कर लेंगे तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो हमारा first question है उसके बारे में बात करते हैं यह वाले पार्ट के बारे में बात करते हैं तो हमें find out करना है ratio girls का और to the number of boys को भी हमें find out करना है तो सबसे पहले अगर हमें ratio find out करना है तो बहुत simple है ratio find out करना ratio किस तरीके से find out करेंगे सबसे पहले हमें find out करना है number of girls तो number of girls है 20 और फिर हमें देखना है number of boys के इतने number of boys है 15 तो इनका ratio हम easily find out कर सकते हैं अगर इसको हम cancel out करें तो यह देखिए 5 से cancel out हो जाएगा 5 4s are 20 and 5 3s are 15 तो इसके ratio के अगर हम बात करें तो इसका ratio होगा 4 ratio 3 इसी तरीके से अब हम बात करेंगे जो इसका B वाला question है B वाला part है उसके बारे में बात करेंगे तो यहां पर हमें जो number of girls हैं उनके बारे में हमें पता है और total number of students हमें find out करना है यहां भी देखिए ratio हम कैसे find out करेंगे number of girls हमें already पता है कि number of girls है 20 और total number of students हमें find out करना है और total number of students कौन कौन से होंगे girls और boys को जब हम plus करेंगे 20 तो girls है boys है हमारे पास 15 इन दोनों को plus करेंगे तो total number of students निकल करके आएंगे तो 20 upon 20 plus 15 करेंगे यह होगा हमारे पास 35 राइट अब हम इसे cancel out करेंगे 5 से तो 5 4s are 20 and 5 7s are 35 अगर इसका ratio के बाद करें media friends तो यह 4 ratio 7 होने वाला है राइट और यही इसका answer भी होगा ठीक इसी तरीके से हम आगे बढ़ते हैं और question number second के बारे में discussion करेंगे काफी अच्छा और काफी प्यारा question है तो चलिए सबसे पहले question आप पढ़िये ध्यान से कि question में क्या दिया गया है और कैसे आप easily इस question को solve कर सकते है कि question के अगर बात करें तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि यहाँ पर out of 30 students in a class like football, 12 like cricket and remaining like tennis, find the ratio यहाँ पर इस question के अंदर कुछ शीर्जे हमें जो दी गई है उन्हें हम note down करेंगे फिर हम number of students liking football जितने लोग football बोल like कर रहे हैं और जितने लोग tennis like कर रहे हैं उनका हमें ratio find out करना है एक चीज़ बहुत ही clearly हमें दी होई है total number of students total number of students जो चीज़ दी गई है उसको सबसे पहले हम mention कर लेते हैं यह सबसे अच्छा तरीका होता है जो चीज़े दी गई है question में उससे सबसे पहले आप mention करिए तो total number of students आपके सामने बिल्कुल clearly mention है कि total number of students कितने है देखिए total number of students हमारे पास है 13 अब हमारे पास यह देखना है कि जो football like करने वाले students है वो कितने है तो वो students है football like करने वाले 6 right six question में six दिया हुआ है तो अब हमें देखना है कि number of students like football कितने है number of students आपके mention करनेंगे number of student number of students student like football ऐसे students जो football को पसंद कर रहे हैं वो कितने है like football वो हमारे पास दिये हुए है already question में यह भी mention है तो हम लिख देंगे six right इसी दरीके से अब हमें लेखना है कि जो बच्चे क्रिकेट को like कर रहे है उन्हें वो कितने है वो 12 है तो हम यहाँ पर लिख देंगे number of number of students number of students like cricket तो cricket कितने like कर रहे है वो आपको find out करना है तो cricket like करने वाले जो students है है वो हमारे पास clearly mention है वो कितने है 12 अब आपको जो भी ratio find out करना है वो आप find out कर सकते हैं देखें अगर total 30 students हैं और तीन तरीकी की गेम होरे है football cricket और tennis remaining like tennis तो अब हम यह भी देख लेते हैं कि tennis कितने like कर रहे हैं उसको find out करने के लिए हमें क्या करना होगा number of student like tennis अब यह tennis वाले कितने students हैं देखें total है 30 हमारे पास जिसमें से 6 football को पसंद कर रहे हैं और 12 cricket को अब इन में से हम minus कर देंगे 30 में से तो 30 में से जब हम minus करेंगे इनको तो 30 में से minus करेंगे 18 तो हमारे पास जो number of students निकल करके आएंगे वो निकल करके आएंगे 12 तो हम क्या सकते हैं कि ऐसे students जो की जो tennis को पसंद कर रहे हैं वो 12 है वो कितने है वो 12 है अब किसी का भी ratio find out कर रहा है हम easily find out कर सकते हैं सबसे पहला question जिसमें दिया हुआ कि number of students like football and number of students like tennis तो सबसे पहले वाले questions में हम ratio find out कर लेते हैं कि इसका ratio क्या हुगा देकि यह ratio बहुत simple है सबसे पहले हमें देखने हैं कि football like करने वाले students कितने देकि football like करने वाले students हैं हमारे पास six right और इसी तरीके से जो students tennis like कर रहे हैं वो है 12 तो यह हम लिखते हैं कि 6 upon 12 इसको cancel out करेंगे तो 6 1 जा 6 and 6 2 जा 12 और इसका ratio के अगर हम बात करें तो 1 ratio 2 होगा right इसी तरीके से अब हम बात करते हैं जो हमारा B वाला question है उसके अंदर क्या पूछा जा रहा है इसके बारे में भी बात कर लेते हैं इसमें भी हमें ratio find out करना है राइट इसमें भी हमें ratio find out करना है और इसमें आरे रेशियो find out करना है ऐसी students का जो cricket को पसंद कर रहे हैं वो हैं हमारे पास 12 और total number of students जो हमारे पास दिये हुए हैं हैं हमारे पास 30 तो वो होगा हमारे पास 12 upon 30 और इसको जब हम cancel out करेंगे तो हमारे पास जो इसका आंसर होगा 6 से 6 2 जा 12 and 6 5 जा 30 तो यह होगा हमारे पास ratio to ratio 5 तो इस तरीके से आप 2 ratio 5 यह इसका answer भी होगा अब हम बात करते हैं जो हमारा question number third है उसके बारे में और उसको समझने और जानने के कोसिस करते हैं कि कैसे हम question number third को solve कर सकते हैं question number third को अगर आप ध्यान से देखें तो यह एक यह जो figure दिया हुआ यह जो picture दिया हुआ इसके उपर best question है यहाँ पे जो आपको diagram दिख रहे हैं कुछ triangles हैं कुछ circles हैं कुछ rectangles हैं कुछ squares हैं तो हमें देखना है कि यह जो rectangle दिख रहा है बड़ा वाला इसके अंदर जो pictures आपको दिख रही हैं उन picture के basis पे हमसे question पूछा गया है सबसे पहले हम बात करते हैं यह वाले question के जिसमें हमें find out करना है ratio ratio किन किन का find out करना है वो चीज़ें आपको देखने होगी यहाँ पे बड़े ध्यान से देखें सबसे पहले आपको देखना है number of triangles कितने number of triangles कितने है तो आप देखिए one two and three number of triangles कितने है three और उसके बाद हमें देखना है number of circles तो number of circles कितने है one and two तो three upon two it means इसका जो ratio होगा वो three ratio two होगा right सेम इसी तरीके से यह second वाले question के अंदर भी हमें ratio find out करना है किस-किस का ratio find out करना है number of squares तो number of squares के अगर बात करें तो कितने हैं दिये हुए देखिए number of squares यह है और एक यह है दो number of squares है और यहां पर अगर हम बात करें rectangle की कितने figures है इस rectangle के अंदर all the figures देखिए one two three four five six seven total है seven तो हम लिख देंगे two upon seven और इसका जो ratio आएगा यह तो रिष्योग सेबन इसी तरीके से जो सी वाला question है जिसके अंदर number of circles देखना है और number of rectangles देखना है कि कितने number of circles के करें तो वह दो दिय वह हमारे पास आप आप सकते कि number of circles दिय हूए व्योन दिय हूए और इसी तरीके से जो rectangle हमारे मेरे पास दिये हूए है जो rectangle दिये हुए है वो कितने दिये हुए है total all figures कितने हुए number of circles हमने देखा और rectangle के अंदर inside the rectangle हमारे पास कितने figures दिये हुए है वो दिये हुए है 7 तो यहाँ पर हम देखेंगे 7 और इसी तरीके से इसका जो ratio आएगा इसका answer होगा इसी तरीके से अब हम बात करेंगे जो हमारा question number fourth है उसके बारे में उसको भी समझने की कोसिस करते हैं कि क्या दिया हुआ है और कैसे हम question number fourth को solve कर सकते हैं तो यह काफी easy question है अगर आप ध्यान से देखें और इसको समझने की कोसिस करें तो distance जो cover कर रहा है इसमें हमें दिया हुआ है 9 km और 12 km find the ratio of speed of Hamid and speed of Akhtar देखें सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि speed equal to क्या होता है speed equal to होता है distance upon time और यह चीज़ आपको बहुत अची तरीके से पता है यह होती है distance upon time distance upon time right और यही चीज़ हम find out करेंगे Hamid के लिए भी और Akhtar के लिए भी तो सबसे पहले speed of Hamid speed of Hamid find out करेंगे speed of Hamid Hamid की speed कितनी है वो हमें find out करना है तो distance कितना travel कर रहा है 9 और कितने में 1 यानि कि 9 km per hour same इसी तरीके से अब हम find out करेंगे speed of Akhtar Akhtar की speed हम find out करेंगे वो दिव यह हमारे पास 12 नहीं कि 12 upon 1 अब 12 upon 1 इसका मतलग क्या होगा 12 upon 1 का मतलग होगा 12 km per hour 12 km per hour अब एक चीज़ जो हमें समझनी है वो यह है कि अब हमें इनका ratio find out करना है इनकी speed का ratio find out करना देकर ratio easily आप find out कर सकते हैं यह 9 km per hour और इसका है 12 km per hour अब इनको आप cancel out करेंगे तो 3, 3, 9 और 3, 4, 12 यानि कि इसका जो ratio होगा वो 3, 4 होगा इसका जो ratio होगा वो 3, 4 होगा माइ डियर फ्रेंड्स एंड माइ डियर स्टुडेंट्स अब हम बात करेंगे question number 5 के बारे में काफ़ी interesting question है और देखें चीजों को आप सबसे पहले समझें question को ध्यान से पढ़िए और easily question आप से solve होगी बहुत easy way में solve होगा question बहुत आसान है question आपको घबराने के कोई जरुरत नहीं है तो चलिए बात करते है question number 5 के बारे में question number 5 के अंदर हमें equivalent ratio find out करना है और पूछ रहे कि क्या ये equivalent ratio है आपको बताना है equivalent ratio क्या होते है इसके बारे में आपको थोड़ा से समझा देता हूँ लिखा हुआ तो ये equal है 4 upon 6 के ये फिर से equal होगा किसके 6 upon 9 के क्यों क्योंकि इन सब को जब आप cancel out करेंगे तो 2 upon 3 ही आएगा इसको भी cancel out करोगे तो 2 upon 3 आएगा इसलिए that's why ये equivalent है यानि equal और बिल्कुल equivalent यानि कि equal है इनके ratio equal है तो सबसे पहला हम equation दिया हुआ 15 upon 18 और यहां पर आप देख पा रहे हैं एक box बना हुआ और यहां दिया हुआ 6 आप देखिए ना 6 को 18 को डिवाइड करते हैं 6 से तो वो 3 बार में cancel out होगा तो यहां भी अगर हम divide करें कोई ऐसा number जो three times में divide होगा तो वह होगा five हमारे पास तो five upon six होगा इसी तरीके से यहां पर हमारे पास 10 दिया हुआ 10 और यहां पर दिया हुआ 15 राइट ये दिया हुआ हमारे पास 10 या निकि 5 tools are 10 और 6 tools are 10 इसी तरीके से यहां पर हमें दिया हुआ है 6 में 5 का multiply कर रहे हैं तो 30 आ रहा है 6 5 जो 30 और 5 में अगर 5 करेंगे तो 25 25 येस हम क्या सकते हैं कि यह जो हमारे पास दिये हुए these are equivalent ratio यह बिल्कुल equivalent है इसमें कोई भी दोराय नहीं है यह बिल्कुल equivalent है तो अब हम बात करेंगे question number 6 के बारे में उसको जानने और समझने की कोसिस करेंगे कि कैसे हम ratio find out कर सकते हैं और काफी easy way में आप इनके ratio find out कर सकते हैं सबसे पहला हमें दिया हुआ है 81 to 108 देखें इसका ratio आप easily find out कर सकते हैं अगर आप इसका ratio find out करना चाहते हैं तो इसको आप लेखेंगे 81 upon 108 अब हमें यह देखना है कि क्या यह number किसी number से cancel out हो रहा है क्या यह आपको देखना है यह number बिल्कुल cancel out हो रहा है यहां पर अगर आप इस question को बड़े ही ध्यान से और समझने की कोसिस करें तो यह question जो cancel out हो रहा है वो 27 से हो रहा है यानि कि 3 times में होगा यह और यह होगा 4 times में इसको हम कह सकते हैं कि यह 3 ratio 4 3 ratio 4 ठीके सी तरीके से B वाला question देखें 98 to 63 दिया हुआ इसका भी ratio आप find out कर सकते हैं 98 रखें और 63 रखें इसको cancel out करते हैं चलिए 7 से अगर cancel out करें तो यह 14 time में है और यह जो cancel out करेंगे यह 9 time में तो यह होगा हमारा 14 ratio 9 5 अब हम बात करते हैं C वाल equation के बारे में कि इसका ratio क्या होगा जिसमें 33 दिया हुआ है 121 दिया हुआ इसको समझने की गोस्स करते हैं देखिए यहाँ पर 33 दिया होगा तो यह होगा 33 upon 121 अगर हम इसको cancel out करने की courses करें तो यह होगा हमारे पास 11 से 3 time में और यह होगा हमारा 11 time में यानि कि यह होगा हमारा 3 ratio 11 इसी तरीके से D वाल equation के बारे में बात करते हैं जिसमें हमें ratio find out करना है और दोनों ही जो quantities है वो सेम है यानि कि minute में दी हुए यह सबसे हमें ध्यान रखना होता है कि minute दिया हुआ है तो दोनों ही quantities मिनिट में हूँ अगर हमें किलोमेटर में दिया हुआ है तो दोनों ही क्वांटिटी में हो इस चीज़ का में ध्यान रखना होता है हमें रेशियो में दिया हुआ है 30 और सेकेंड वन दिया हुआ है हमारे पास 45 रही जब हम इसको कैंसल आउट करते हैं तो यह 15 टूजर 30 7 है उसके बारे में काफी easy question है आपको केवल ध्यान से एक बार समझना है कि कैसे question number 7 काम कर रहा है कैसे हम उनके quantities को ध्यान से देखना है कि same है या नहीं है अगर नहीं होते हैं तो सबसे पहले हम same करते हैं उसके बाद उसका ratio find out करते हैं question number 7 की अगर हम बात करें तो आप बहुत ही देख सकते हैं ध्यान से कि यहाँ पर हमें ratio find out करना है लेकिन यह minute में दिया हुआ है और यह hour में दिया हुआ है तो अब आप या तो इन पूरे question को आप minute में change करो या तो फिर hour में change करो तो मेरे लिए यह सबसे आसान तरीका लग रहा है वो यह है कि में minute में easily change कर सकता हूँ तो मैं इनके ratio को find out कर सकता हूँ आसानी से और इक चीज़ हमें बहुत क्लियरली पता है कि हमें ratio की जो yearnit हें वो हमें same क्यों करनी है इसलिए करनी है क्यों कि दिखिय को अगर एक 7th class का बच्या ta उसका compare ैए 7th class के बच्चे से हो सकता है उसके knowledge आप 7th class के बच्चे ऐ एक second class के बच्चे से नहीं कर सकते या फिर आप 7th class के बच्चे का compare आप 12th class के बच्चे से नहीं कर सकते same इसी तरीके से quantities में भी ratio होता है और हमने पहले ही पढ़ा था कि जो ratio होता है वो compare करने के खाम आता है तो इसको हम सबसे पहले जानने की कोशिस करेंगे और समझने की कोशिस करेंगे की कैसे इस question को हम solve कर सकते हैं देखें यहाँ पे हमें one hour दिया हुआ है तो एक चीज हमें clearly समझ आ रही है कि one hour equal to होता है 60 minutes तो यहाँ पे 30 minutes तो पहले दिया हुआ 30 minutes हमें पहले दिया हुआ 30 minutes यहाँ पे पहले ही हमें mention करके दिया हुआ 30 minutes 2 1 hour तो 1 hour equal 2 होता है equal to 60 minutes और यह आपको पता है पहले से आपने पढ़ा है तो 30 minutes इसको हम ऐसा लिख सकते हैं 30 minutes to 60 minutes 30 minutes to 60 minutes ऐसा हम लिख सकते हैं अगर आप ऐसा लिख सकते हैं तो आप इसके ratio को भी find out कर सकते हैं क्योंकि आप यहाँ से clearly लिख सकते हैं 30 upon 60 और इसको जब आप cancel out करेंगे तो 1 upon 2 आएगा यानि कि इसका ratio होगा वो 1 ratio 2 होगा अगर मान लिजिए कि आपके questions में इसकी जगे पर 1.5 होता suppose करो कि यहाँ पर 1 hour की जगे पर 1.5 होता तो अब आपको 1.5 का निकलना है यानि कि 1.5 hour यानि कि 60 plus 30 यानि कि 90 hours होता है यानि कि 1.5 hours का find out रह सकते हैं इसी तरीके से समझने की कोशिस करिए कि मान लिजिए कुछ ऐसा दिया हो कि 30 minutes दिया हो और यहाँ पर दिया हुआ है to 1.5 दिया हुआ तो आप कैसे करेंगे इस question को देखिए 1 hour equal to 60 minutes होता है तो आपको निकालना है 1.5 equal to क्या होगा 1.5 hour equal to क्या हो जाएगा आप इसली find out कर सकते हैं 1.5 में multiply कर देंगे 60 का तो यह हो जाएगा हमारे पास 90 minutes अब 90 minutes आगे आपके पास तो आप इसका भी ratio find out कर सकते हैं easily find out कर सकते हैं कैसे find out करेंगे 30 upon 90 cancel out करेंगे यह 3 1 और यहां पर जाएगा 3 यानिकि इसका जो answer होगा 1 ratio 3 होगा तो यह तो बात हो गई हमने अगर 1.5 दिया हो तो इसी तरीके से अब हम बात करेंगे जो हमारा second question है 40 cm दिया हुआ यहां पर और 1.5 मीटर दिया हुआ है इसको हम solve करते है 40 cm अब 1.5 मीटर देखिए या तो आप दोनोंगी quantities को मीटर में चेंज करिये या फिर cm ले चेंज करिए question हमें क्या दिया हुआ है question हमें दिया हुआ है 40 cm 40 cm दिया हुआ है right और फिर हमें एक चीज़ दी वही है वो दी वही है 1.5 मीटर 1.5 मीटर दिया हुआ तो अब हमें करना क्या है अब हमें यहां से 1 meter equal to हमें पता है कि 1 meter equal to होता है 100 cm 100 cm होता है यह चीज हमें पता है clearly mentioned है और यह पता है कि 1 meter equal to होता है 100 cm तो अब आपको find out करना है कि 1.5 meter equal to क्या होगा 1.5 meter equal to क्या होगा आपको 1.5 का multiplication करना है 100 से जब आप 1.5 का 100 से multiplication करेंगे तो यहाँ पे वो जो निकल करके आएगा वो आएगा 1.1.5 1.5 meter 150 cm निकल करके आएगा 150 cm यानि कि अब जो आपका question होगा वो कुछ इस तरीके का होगा now ratio जो आप होगा आपका 40 cm to 150 cm अब इसका ratio आप easily find out कर सकते हैं क्योंकि आपको इसका ratio find out करना आता है क्योंकि 40 upon 150 लिखेंगे जब आप इसको cancel करेंगे 40 upon 150 को यह आएगा हमारे पास 4 upon 50 और इसका जो ratio होगा वो 4 ratio 15 होगा राइट इसी तरीके से अब हम बात करेंगे जो हमारा question number 3 है उसके बारे में और question number पर जो C है ना उसमें एक चीज़ हमें clearly mention करके दी हुई है वह हमें यह दी हुई है कि 15 पैसे to one rupees हमें दिया हुआ 15 फिफ्टी फाइफ पैसे दिया हुआ 15 नहीं दिया हुआ 55 पैसे दिया हुआ कि टू one rupees देखिए one rupee equal to आपको पता है कि क्या होता है one rupee equal to होता है 100 पैसे 100 पैसे यह चीज़ हमें दी हुई है तो 55 पैसे 55 पैसे डू 200 पैसे अब इसका all च्रीका आप find आउ करें कैसे bill है 55 अपॉन 100 55 आप अपं 400 जब इसको आप argue PowerPoint करेंगी 55 अपन अंड्रिट को जब आप कैंसलओ करेंगी तो यह 18 अपन 20 हो चरिके लावन diamonds 10 में और इसको करेंगे अगर तो यह 20 1 इसका जो रेशियो होगा वो 11 रेशियो 20 होगा और यही इसका आंसर भी होगा यहां पर देखिए यह इसका आंसर 14 रेशियो 15 अब हम बात करते हैं जो हमारा D वाला क्वेशन है उसके बारे में बात करते हैं जिसमें कि हमें एमल और लीटर में चीज़े दी हुई है तो जो D वाला क्वेशन है उसको समझने की कोशिश करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि कैसे हम इसको सौल कर सकते हैं देखिए यहां पर मेले लीटर में दिया हुआ है और लीटर में दिया हुआ है या तो हम इसको लीटर में च तो मिलिलिटर में चेंज करना मेरे लिए काफी एजी होगा क्योंकि बड़ी उनिट को छोटी उनिट में चेंज करना एजी रहता है वहाँ पर डेसिमल्स में नंबर्स नहीं आते तो यह टू लिटर हो गया हमारे पास तो आप जो यह टू लिटर दिया हुआ इसको हम चेंज करेंगे हमें पता है कि यह वन लिटर एक्वल टू होता है 1000 मिलिटर रै टू लिटर एक्वल्ट बेटना होगा तो एक्वल्ट हो जाएगा 2 इंट वशुद्रो ह्नू यह होगा हमारे पास 2000 मिलिलिटर रै अब मारपेंशन किस तरीकएगा होगा ना हमारा रिश्यjets होगा वो अब इस तरीकए गहँगा 500 stat m egal to 2000 अब इसका ratio आप find out करेंगे जब इसका ratio आप find out करेंगे यह हो जाएगा 500 upon 2000 जब इसको cancel out करेंगे 5 upon 2000 यह होगा 1 upon 4 और इसका ratio हो जाएगा one ratio 4 यह इसका ratio होगा my dear friends यह था हमारा question number 7th अब हम बात करेंगे 7th के जो 4th question थे उन सबको हमने discuss कर लिया अब हम बात करेंगे question number 8 के बारे में और उसको जानने की कोसिस करेंगे question number 8 को कैसे हम solve कर सकते हैं अब हम बात करेंगे question number 8 के बारे में जिसमें की एक year में जो सीमा है वो earn कर रही है 1.5 like और वो save कर रही है 50,000 तो हमें ratio find out करना देखें यह काफी आसान है सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पर total earning की total earning उसकी कितनी है टोटल earning उसकी जो है वो आपके सामने दी हुई है 1.5,000 और total earning में से जो उसकी saving है वो भी हमें clearly पता है total earning में से जो saving है वो हमें पता है वो 50,000 दी हुए राइट अब हमें ratio find out करने है अब हमें यह देखना है कि कितना पैसा उसने खर्च किया money spent money spent उसने खर्च कितना किया देखिए अगर वन अगर उसके पास 1,50,000 amount है अगर उसके पास 1,50,000 amount है और उसमें से उसने 50,000 amount save किया है यानि कि उसने जो खर्च किया है वो one like का वो कितना था one like उसने one like amount completely खर्च किया है अब हमें ratio find out करना है question number ek coding ratio कैसे find out करेंगे यहाँ पे सीमा निक की जो earning है और वो जो save कर रही है उसका ratio find out करना है earning और saving का ratio में find out करना है पहले वाले पार्ट में देखिए ratio इसका हम find out कर सकते हैं इसलिए क्योंकि इसके पास जो earning है total वो है one like fifty thousand की अगर हम इसको cancel out करें तो easily हमें एक चीज़ देखने को मिलेगी यह त्री बार में cancel out हो जागा यानि कि three upon one और इसका जो ratio आएगा वो three ratio one आएगा इसी तरीके से second वाला जो question है जिसमें हमें ratio find out करना है कि कितना save कर रही है और कितना spend कर गहीं save तो 50,000 कर रही है और spend वो one like कर रही है save वो 50,000 कर रही है अगर इसके saving की बात करें तो वो 50,000 save कर रही है और जो अगर उसकी spend की बात करें तो one like कर रही है अगर इसको cancel out करें तो यह one upon two होगा यानि कि one ratio two my dear friends अब हम बात करेंगे question number nine के बारे में देखिए अगर जो जितने भी word problem के question है न उनको आपको ध्यान से समझना होता है कि क्या दिया हुआ है और कैसे आप इन question को solve कर सकते हैं ध्यान से समझने की कोसिज करिए question number nine आपके बिलकुल screen पर दिख रहा होगा और यहां पर there are one hundred two teachers in school एक स्कूल के अंदर one hundred two teachers है और वहीं अगर देखा जाए तो 33 hundred students है हमें ratio find out करना है teachers and the number of students कितने हैं देखे ratio easily आप इस question का find out कर सकते हैं सबसे पहले आपको देखना है number of teachers one hundred two total number of students 33 hundred क्या यह cancel out होगा बिलकुल cancel होगा यह देखे न इसको अगर हम cancel out करते हैं तो यह आगया हमारा five fifty और यह seventeen times में हमारा cancel out हो गया है right five seconds लाउट करने भी five से नहीं बल्कि six seconds लाउट किया है तो six seconds लाउट करेंगे तो 17 times में और यहां भी six seconds लाउट करेंगे हम तो 550 इनका जो ratio होगा वो 17 ratio 550 आईगा right 17 ratio 550 इसी तरीके से आपने बहुत अच्छी तरीके से question number first से लिए करके 9 तक के questions देखें अब हम बात करेंगे question number 10 के बारे में जो की काफी easy question है तो सबसे बिले हम देखते हैं कि question number 10 में question number 10 की अगर हम बात करें तो दीखें यहां पर दिया हुआ है कि एक college के अंदर 4,320 students हैं जिसमें की 2300 girls हैं अब हमें ratio find out करना है तो ratio को find out करने से पहले हम यह देखेंगे कि total number of students उस college के अंदर कितने हैं सबसे बिले हम देखेंगे total number of students total number of students वह कितने हैं देखेंगे total number of students के बात करें तो वह हमारे पास 4320 और number of girls हम देखेंगे यहां पर number of girls वह हैं हमारे पास 2300 तो इसी तरीके से अगर हम number of boys की बात करें तो वह भी हम find out कर सकते हैं माइनस करना होगा आपको total number में से number of girls को number of boys वह कितने हमारे पास number of boys है 4,3,2,0 में से number of girls को माइनस कर देंगे 2300 माइनस करेंगे तो हमारे पास जो number of boys होंगे 2020 2020 अब इसके basis पे हम question number first को second को और इसी का जो third वाला पार्ट है यानि कि C उसको भी solve करेंगे तो चलिए number of girls and total number of girls हमारे पास 2300 है और total number of students है वह 4,320 है हमारे पास total number of students cancel out करेंगे इसको हम तो यह easily cancel out हो जाएगा और यह cancel out होने के बाद हमारे पास 115 time में cancel out होगा और यह जो number है वह 216 में cancel out होगा यानि की sorry 216 और यह हो जाएगा 115 ratio 216 बी वाल equation के बारे में बात करते हैं इसका भी ratio हम find out करते है इसमें सबसे बिले number of boys हमारे पास दिया हुआ है 2020 और number of girls जो की 2300 दिया होई है इसको अगर हम cancel out करेंगे यह होगा 101 और अगर हम बात करें तो यह होजाएगा हमारा 115 राइट अगर हम इसको cancel out करते हैं और इसका ratio कम लिखते हैं यह होजाएगा 100 one ratio 105 सेम इसे तरी किसे थर्ड वाले क्वेशन के बारे हम बात करते है number of boys और total number of students number of boys और total number of students हमें find out करना है तो number of boys हमारे पास कितने हैं यह चीज हमें clearly पता है कि number of boys जो हैं वो हमारे पास दिये हुए हैं जो की completely हमें अधिया हुआ है 2020 राइट 2020 दिया हुआ है और इसके साथ ही जो number of total number of students हैं वो हमें दिये हुआ 4320 इन सब को जो हम cancel out कर रहे हैं वो 20 से cancel out कर रहे हैं तो यह 101 हो रहा है और यह जो हो रहा है वो 216 हो रहा है 216 यहां भी हमने 20 से cancel out किया था यहां भी हमने 20 से cancel out किया था दोनों ही numbers में तो इस तरीके से आप ratio find out कर सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं और question number 11 के बारे में discuss करते हैं कि क्या दिया हुआ है और कैसे हम question number 11 को solve बढ़ सकते हैं सबसे पहला जो हमारा basic तरीका होता है question को solve करने का कि question को आप ध्यान से पढ़िए एक पर जब आप questions पढ़ लेते हैं तो आपको चीजें बिल्कुल clear हों लगते हैं यह आप लिखा है out of 1800 students in school यानि की एक चीज बहुत clear है कि total number of students हमें पता है तो सबसे पहले आप लिख दीजिए total number of students यह चीज आपको पता है ना पहले से ही question में दिया हुआ तो जो चीज दी हुई हम पहले लिख देते हैं कि ताकि हम हमारा बिल्कुल mind clear रहे हैं जिसमें से 750 opted basketball को चुनते हैं और 800 cricket को और बाके table tennis को तो जो students है जिन्हों और आप्ट किया हुआ है बास्केट बोल को तो number of students यहां पहले हम सबसे पहले फिर से यहां पहले लिखेंगे कि जो number of students है । नमबर अव स्टुडेंट्स अग देखैया आ पे तीन तरीकी गेम है सबसे बिले हम करते हैं वैसे जिन्हों ने औपT किया है बास्केट बॉल बास्केट बॉल कितने स्टूडेंट्स ने अपT किया है तो वो आपके स्टेशन में वहाई चाहिती की वहने लिख लिए है सेम इसी तरहीगे से हम देखेंगी कि ऐसे स्टुडेंट्च भी है चिन मोने के स्कूल के अंदर जो आप किया हुआ है अंगर क्रिकेट कॉप्ट किरैंगर है क्रिकेट कर तो इसके अंदर वह जो हैं वह 800 है क्रिकेट का उट करने वाले शीनisches दरीगे से हम आगे वढ़ते हैं और टेबल टेनिप जो है वह हमँए फाइंड ऑट करना रिमेनिंग टेबल टेनिस वाले या यानि कि सब्सक्राइब number of students opted we can table tennis hey, right वह कितने Table tennis tennis यह Table tennis अब यह जो Table tennis वाने students हैं, वह हमारे पास कितने हैं इसको find out करने के लिए हमें करना क्या होगा जो 1800 total students है इन में से minus करना होगा जो basketball वाले है 750 और cricket वाले है 800 इनको plus करने के बाद minus कर देंगे 800 में से जब हम minus करेंगे यह जो total हमारे पास दिया हुआ है यहाँ पर हो जाएगा यह 0 और यह होगा 5 और 05 और यह होगा 15 यहाँ कि 1800 में से हम 1550 को minus करेंगे राइट 1800 में से हम minus करने वाले है 1550 हूँ तो हमारे पास 250 आए इसका 250 आएगा SS students जो टेवल टेनिस कहल रहे है राइट टेवल टेनिस वाले 250 होगे अब हमें इसके basis पर जो question पूछे गया है सबसे पहला question क्या हमें ratio find out करना है ऐसे students का जो basketball और tennis को opt कर रहे हैं तो basketball वाले जो बच्चे हैं वो 750 हैं और table tennis वाले 250 हैं इसको अगर हम जैंसे लाउट करें तो यह 3 ratio 1 होगा जनी कि 3 ratio 1 ठीक इसी तरीके से दूसरा question है बी वाला जिसके अंदर भी हमें ratio find out करना है और वो ratio find out करना एसे students जिन्होंने cricket को opt किया है और basketball को opt किया है तो cricket को opt करने वाले number of students है 800 और basketball को opt करने वाले students है 750 इसको अगर हम cancel out करें तो यह हो जागा 16 और यहां जो हमारे पास होगा होगा 15 अगर हम 50 से cancel out करते हैं तो यह होगा 16 ratio 15 इसी तरीके से जो C वाला question है जिसमें भी हमें इसके अंदर भी हमें ratio find out करना है और इसके अंदर जो ratio find out करना है वो हमें find out करना है जो basketball opt करने students वो हमारे पास 750 है और total number of students जो है उनका ratio नहीं कि 1800 है total number of students इसको अगर हम cancel out करें 250 से यह 5 बार में होगा और यह जो होगा 12 बार में होगा यानि कि इसका जो ratio है वो 5 ratio 12 होने वाला है यह होगा 5 ratio 12 इसी तरीके से अब हम बात करेंगे question number 12 के बारे में उसमें हम जानने की कोसिज करेंगे समझने की कोसिज करेंगे और question को ध्यान से पढ़ेंगे सबसे पहले कि क्या दिया हुआ है उसके बाद question को question number 12 कि अगर हम बात करें तो cost of dozen pen one dozen pen is 180 and cost of eight bowl pens is 56 find the ratio of pens and cost of the ball pen देखिए सबसे पहल आपको पता होना चाहिए कि one dozen में कितने pen होते हैं तो one dozen में होते हैं 12 पेंस 12 पेंस होते हैं तो cost of सबसे पहले हम देखिए यहां पर लेकिंगे cost of cost of a dozen pen a dozen pens राइट वो हमारे पास दिया हुए है 12 12 पेंस है राइट equal to 180 राइट यह cost है उसकी 12 पेंस की अब हमें eight तो एक pen की cost हमें सबसे पहले find out करेंगे तो कैसे find out करेंगे देखिए cost of one pen देखिए 12 pen की cost है 180 तो एक pen की cost कितनी हो जाएगी 180 अपन पर जब हम इसको divide करेंगे तो होगा 15 इसी तरीके से हम eight ball pens की cost को find out करेंगे cost of eight ball pens तो हम एक बाल की cost find out करेंगे cost of एक ball pen की cost हो cost find out करेंगे तो वो भी find out कर सकते हैं हम 56 को divide करेंगे eight से 56 को हम divide करेंगे eight से तो 56 को जब हम eight से divide करेंगे तो यह होगा seven यह होगा seven यानि कि clearly अगर हम देखें तो एक pen की cost जो आ रही है हमारे 15 रूपीज आ रही है और एक wall pen की cost आ रही है वो seven आ रही है अब हमें इनका ratio find out करना है रेशियो find out क्यासे करेंगे तो यह ratio हम जब ही find out कर सकते हैं जब हमारी units है यह एक पैन की cost पता हो या दो दो पैन की cost पता हो तो easily हम find out कर सकते हैं अब pain की varieties आ लागे है एक wall pen है और एक normal pen है तो wall pen हमारा 15 है और जो wall pen हमारा सावन है और normal pen हमारा 15 रूपीज का है तो 15 अपोन सावन यानिकि जो इसका ratio होगा वो 15 रेशियो सावन होगा तो यह था हमारा question number 12 इसी तरीके से अब हम बात करेंगे question number 13 के बारे में और उसको समझने की कोसिस करेंगे कि कैसे हम इस statement को complete कर सक हुदी रइट एक चीज बहुत क्लियर है कि यहाँ पे अगर आप देखें तो ratio दिया हुआ ब्रेट और लेंद्ट का 2 ratio 5 complete the table of possible minute length of the hall यहाँ पर bread दिया हुआ है 10 यहाँ पर दिया हुआ है 25 जो ratio है न वो 2 ratio 5 का है अगर हम ratio find out करने की कोशिज करें ratio ratio find out करने की कोशिज करें तो 10 upon 25 cancel out अगर हम करेंगे तो 2 ratio 5 आएगा इसी तरीके से जो इसका equivalent find out अगर आप करते हैं इसका अगर हम equivalent find out करें तो क्या होगा 2 upon 5 का multiplication हम करेंगे सबसे पहले तो 10 नहीं तो क्या होगा 20 upon 15 इसी तरीके से 2 upon 5 का हम multiplication अगर करते हैं 40 में 20 में sorry 20 upon 20 यह होगा 40 upon 100 देखें आपर 14 है तो हमें 100 लिखना है यहां 50 अगरी तो 20 लिखना है तो easily हम find out कर सकते हैं इनके जो ratio हैं उनको आगे हम बात करेंगे question number 14 के बारे में तो चली देखते हैं कि question number 14 में क्या दिया हुआ है और कैसे हम question number 14 को question number 14 काफी interesting question और सबसे पहले तो यह डिली लाइफ में use होते हैं इस टाइप के चीज़े जैसे कि महां लीजे कि मैंने आपसे बोल दिया कि 20 पैंस हैं और दो लोगों के बीच में आपको divide करना है और इनको distribute करना है दो लोगों के बीच में 3 ratio 2 के term में या 4 ratio 5 के terms में तो देखे इसको कैसे हम solve करेंगे ratio जो हमें दिया हुआ है सीला और संगीता का वो 3 ratio 2 दिया हुआ है जैसा कि आप देख पा रहे हैं question में ratio हमें दिया हुआ है ratio between EK करके चीज़ों को समझा हुआ ध्यान से आप समझना और अगर doubt विल्कुल नहीं आने वाला है कि doubt का बाता जब हम सुनते नहीं है ध्यान से मैं तो कहता हूँ कि आप अपने साथ है na pen copy जब आप मेरी class में हो जब आप मेरी video lectures को देख रहे हुआ हुआ एक अपने साथ pen और paper जरूर लेकर के मिठें इससे क्या होता है कि जो questions में करा रहा हुआ आप ध्यान से करके जाहिए न अपने words में notes बनाईए 3 ratio 2 हमें दिया हुआ है सीला और संगीता का जो ratio है total in terms को हम find out करेंगे total इसका हम find out करेंगे total these terms total क्या हो जाएगा 3 plus 2 यानि कि 5 अब main question यहां से हमारा शुरू हुआ है यानि कि अगर हम सीला के part की बात करें सीला के part की बात करें तो उसका 3 ratio है तो इसको मिलेगा 3 upon 5 यानि कि 5 में से तीन हिस्सा सीला को मिलेगा right अगर हम संगीता के part के बारे में बात करें तो इसको मिलेगा 5 में से 2 हिस्सा मिलेगा यानि कि देखिए अब इसको एक practically में आपको समझाने की कोसिस करता हूँ जैसे माल लेजिए कि यह है पार्ट जिसके 5 पार्ट हुए है इसके कितने पार्ट हुए 5 पार्ट हुए यानि कि 1 पार्ट यह होगा हमारा 1 पार्ट 3 पार्ट 4 और 5 1 2 3 4 1 2 3 4 एक और पार्ट है मैं जैसे माल लेजिए कि यह है हमारा यह होगा राइट 1 2 3 4 5 पार्ट है राइट इक्वल होना चाहिए 5 पार्ट अगर इन में से जो 3 पार्ट है यह 3 पार्ट सीला को मिलना तो 2 पार्ट संगीता को मिलेगा यह रीश्यो कहला था राइट अब हमें देख करना है total pains 20 है तो 20 को multiplied कर देंगे 3.5 यहां भी फिर संगीता का अगर हमें find out करना है total तो हमारे पास 20 है ना 20 को फिर से multiply कर देंगे 2.5 में तो हमें पता जाएगा कि किसको कितने pains मिले हुए राइग बहुत easily find out हो जाएगा यह देखिए यह four times में cancel out हो जाएगा तो fourth रीजा होता है 12 और यहां पर देखिए यह four time में यह भी cancel out हो जाएगा यह हो जाएगा यह हो जाएगे 8 पैंस यानि कि सीला को मिलेंगे 12 पैंस और संगीता को मिलेंगे 8 पैंस तो यह हमारा answer होगा आगे बढ़ते है question नमर 15 के बारे में discussion करते हैं बहुत easy way में आप समझ सकते हैं इस चीज़ को कि question नमर 15 का किस तरीके से हम use करने वाले हैं क्या दिया हुआ है किस तरीकी के चीज़े हैं जो हमें समझनी है question नमर 15 को अगर आप ध्यान से पढ़ें तो यहांपे लिखा हुआ है कि mother wants to divide 36 between daughters में और यहां पर ratio इनके edges का दिया हुआ है एक स्रिया है वो 15 years की है और जो भूमिका है वो 12 years की है तो कितना स्रिया को मिलेगा कितना भूमिका को मिलेगा यह चीज़ हमें find out करनी है देखें सबसे पहले तो जो ratio है उनके edges का वो हम find out करेंगे क्योंकि वो उनके यह 36 रुपीज देना वो divide करना चाहरी है अपनी दो लड़किया है उनके बीच में वो भी उनके ratio के अधार पर ratio of edges उनके ages के ratio के अधार पर राइट जो उनकी उम्र है उनका जो ratio निकल के आएग तो सबसे पहले तो हम ratio find out करेंगे उनकी ages का किसका स्रिया और भूमी का तो ratio of the age सबसे पहले हम find out करेंगे ratio of the age is किसका of स्रिया स्रिया एंड स्रिया तू देट स्रिया तू देट ऑफ भूमी का दोनों का find out करेंगे तो यह ratio तो बहुत सिंपल है स्रिया कि आपको पता है कि 15 ने भूमी का 12 है इनका ratio के अगर हम बात करें तो 3 यह फाइव रेशियो 4 3 से cancel out करेंगे 5 बार में यह 3 से cancel out करेंगे 4 बार में cancel out जाएगा तो 5 रेशियो 4 इनका ratio आ चुका है अब जो 36 रुपीज है इनको divide करना है तो स्रिया को कितना मिलेगा स्रिया सबसे पहले हम बात करते हैं स्रिया की कि स्रिया को divide करने पर कितना मिलेगा यह जीज़ हमें find out करने है अब जो 5 और 4 का जो total टोटल टम्स जो आने वाले हैं जो टम्स इसका रहा रहा रेशियो का टम्स टोटल वो कितना होगा टोटल होगा 5 प्लस 4 यानि की 9 और स्रिया का जो रेशियो निकल करके आएगा कि वो आएगा 5 रेशियो 9 फाइव अपॉन 9 राइग सेम इसी तरीके से भूमिका का हम find out कर लेगे और भूमिका कितना आएगा वो आएगा 4 अपॉन 9 यह चीज़ी समझी है स्रिया का हमने 5 अपॉन 9 निकल भूमिका का 4 अपॉन 9 यह कैसे आया total जो रेशियो थे इनका हमने find out कर लेगे 9 हो गया यानिकि 9 में से 5 हिस्सा जो है वो स्रेया को मिलेगा 9 में से 4 हिस्सा है वो भूमिका को मिलेगा क्योंकि भूमिका छोटी है अब हमें 36 रुपीज को इनहीं के बीच में डिवाइट करना है तो 36 को डिवाइट करेंगे 36 इंटू sorry 36 को मल्टिप्लाई करन इसको मिलेंगे 20 रुपीज सेम इसी तरीके से भूमिका भी मिलेंगे 20 इंटू 4 अपन नाइन 36 रुपीज रुपीज राइट तो 36 में इसको मिलेंगे 16 रुपीज 4 फोर फोर जा 16 तो यह उनके रेश्यो के अदार पर इतना मिलेंगे भूमिका से अगे सकते हैं स्रेया गेट 20 रुपीज एंट वूमिका गेट 16 रुपीज 16 रूपीज भूमिका को और स्रिया को 20 रूपीज मिलेंगे पड़े फ्रेंट्स अब हम बात करेंगे question number 15 के बाद question number 16 को ध्यान से देखना question number 16 में क्या दिया गया है और कैसे हम question number 16 को solve करने वाले है questions बहुत easy है कि एवल आपको एक बार ध्यान से पढ़ना होगा समझना होगा कि क्या दिया गया है question में उनकी approach क्या है क्या पूछा जा रहा है ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है चलिए देखते है question number question number 16 जो है ये काफी interesting question है अगर आप ध्यान से पढ़े तो आपको समझ आ रहा होगा कि present age of father is 42 जो पिताजी है वो 42 years के हैं और जो son है वो 14 years का है तो मैं ratio find out करना है present age of father and present age of son देखिए पहला question बहुत easy इनका ratio हम easily find out कर सकते है क्योंकि present में वो 42 years के है और जोन का beta है वो 14 years का है तो इनका ratio easily present में हम find out कर सकते हैं वो आएगा हमारे पास 3 upon 1 यानि की 3 ratio 1 चलिए पहला question हमने solve कर लिया अब question number B के बारे पर पढ़ते हैं और समझते हैं age of father to the age of son ये इसका ratio find out करना है but condition is that when son was 12 years old देखिए जब उनका बेटा 12 साल का था तो उनके उस लड़के के पिता जी और उस लड़के की age का ratio find out करना है second question के अंदर देखिए present में वो बच्चा 14 years का है और present में जो उनके पिता जी हैं वो 42 years के हैं तो ये बताईए कि जब वो लड़का 12 साल का होगा है इनके दो साल पहले की बात हो रही है तो उनके पिता जी की years कितनी होगी उस में से भी हम 2 को minus करेंगे तो 42 में से 2 को minus करेंगे तो कितना होगा वो 40 years के होगे वेन एक कंडिशन में लिख देता हूँ यहां पर वेन सन्वाज 12 years वेन सन्वाज 12 years यानि कि 2 years ago अभी वो 14 साल का है यानि कि 2 years पहले की बात हो रही है यानि कि that is 2 year ago और after का मतला होता है भाद में रही है then father was तो father कितने के होगे then father was father कितने के थे उस टाइम पर वो थे 42 42 में से हम minus करते हैं के 2 years क्योंकि अभी तो father उनके 42 के है 42 में से 2 को minus करेंगे तो 40 होगा यानकि उनके पिदाजे 40 years के रहे होगे तो अब हम इनका ratio find out कर सकते हैं easy अब ratio कैसे find out करेंगे देखे थे हां से समझेए अब इनका ratio find out करना हमारे लिए काफी easy हो गया है क्योंकि हमें पता चल चुका है कि जो son है वो 12 years का तो है लेकिन उसके जो father की age होगी 40 years हो जाएगी तो 40 upon सबसे पहले उनके father की age हमें और उसके son की इसका ratio find out करना है जब son 12 years का था 40 upon 12 करेंगे cancel out करेंगे तो यह जो होगा 4 से cancel out करेंगे 10 times में और यह cancel out करेंगे 3 times में यानि कि 10 ratio 3 इसका answer आने वाला है ठीक इसी तरीके से हम बात करेंगे question number C के बारे में जिसमें हमें दिया हुआ है आप देखे ध्यान से age of father after 10 years son after 10 years यानि कि 10 साल बात पिता जी की age और 10 साल बात उस लड़की की age age of father after 10 years देखे सबसे पहले तो दोनों after 10 years कितने होंगे सबसे पहले हम उसको लेख लेखे after 10 years age of son and age of father आप हम लेखेंगे age of son फिर हम find out करेंगे age of father देखे अभी फिलहाल में present में पादर जो उनके father है वो है 42 years के और जो लड़का है वो हो 14 years का है 14 year यह है और यह 14 years का जो son है वो हमारा 14 year मेरा son नहीं है question में जो son है वो 14 years का है और जो father है वो 42 years के है to 10 सल बात इसमें 10 years प्लस कर देगे तो जो बच्चा होगा वो 24 years का हो जाएगा 10 साल बादाद से और जो father है वो हो जाएंगे कितने years के father हो जाएंगे 52 years के और इनका हमें ratio find out करना है तो ratio हमें easily find out कर सकते हैं 52 upon 24 अब जब इसको हम cancel out करेंगे तो ये 4 से होगा यानिके 13 बार में और ये हो जाएगा हमारा 6 यानिकी 13 ratio 6 ठीक इसी तरीके से जो question number D है इसके बारे में discussion करेंगे और बाते करेंगे देखिए अब हमें ये find out करना है कि जब उनके पिदा जी 30 years के थे तो बच्चे कीस कितनी होगी लेकिए when when father was 30 years old यानि कि अगर अभी present के बात करें तो वो father 42 years के है यानि कि ये बात कर रहे है 12 years अगो की 12 years अगो 12 साल पहले की बात कर रहे है यानि कि जो sun होगा अभी जो 14 साल का है तो 12 साल पहले वो 2 साल करा हुआ ठीक 12 साल पहले इसमें से 12 years माइनस कर देंगे है तो जो जो उनका बेटा होगा वो 2 साल का हुआ होगा उस टाइम पह 12 साल पहले की बात है तो रेश्यो इसका find out करिए आप रेश्यो क्या हुआ यानि कि जो father है उनका रेश्यो अभी 30 है कब अभी सी 12 साल पहले जब वो 30 साल के थे तो बच्चा 2 साल कर रहा हुआ तो इनका रेश्यो फाइंड आउट कर सकते है 15 आपान 1 यानि कि 15 रेश्यो 1 यह इसका आंसर होगा तो यह complete exercise के मैडिया फ्रेंड जिसके अंदर हमने discuss किया काफी कुछ discuss किया 16 questions थे और जिसको हमने काफी अच्छी तरीके से discuss किया अगर आपको फिर भी लगता है कि कोई doubt है तो आप क्या कर सकते हैं हमारे questions को हमारे website के उपर जा करके visit कर सकते हैं इसके लावा हमारी application भी है Google Play Store से तिवारी Academy जैसे आप सर्च करेंगे हमारी application को भी download कर सकते हैं वहां से भी आपको complete study notes free of cost आपको मिल जाएगा और अगर आपको फिर भी लगता है कि कोई doubt है तो आप comment box में question करके ज़रू में ताइए lecture आपको कैसा लगा जरूर मेंचिन करें So thank you so much and thanks for giving your precious time at the last God bless you